तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप snapchat पर अपनी id login kaise kar सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि snapchat account login kaise kare तो गाइस आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में snapchat एप्लीकेशन को ओपन करना है। snapchat एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर एक लॉगिन और साइनअप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप पहली बार snapchat को ओपन करें हो तो सबसे पहले snapchat पर आपको अपनी आईडी क्रिएट करनी होगी। तो गाइस उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देख करके बड़े आसानी से अगर आप पहली बार snapchat को ओपन कर रहे हो तो आप अपनी आईडी क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद गाइस आपका snapchat ओपन हो जाएगा। लेकिन गाइस अगर आपने snapchat पर ऑलरेडी अपनी आईडी बना करके रखी है और अगर आप उस आईडी को snapchat में लॉगिन करना चाहते हो तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको अपने मोबाइल में लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर आपको जो है यूज़र नेम और, और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यूज़र नेम ईमेल का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर गाइस आपको अपने snapchat account की लॉगिन डिटेल आपको फिल करनी है। सो यहाँ पर आप अगर आपको अपने snapchat आईडी का यूज़र नेम पता है, यूज़र आईडी पता है, तो यहाँ पर आपको यूज़र आईडी डालनी है। और इसके बाद अगर आपने ईमेल आईडी से अपना snapchat आईडी बनाया तो यहाँ पर आप ईमेल आईडी भी डाल सकते हो। इसके बाद आपको पासवर्ड वाला ऑप्शन मिलेगा। तो पासवर्ड में गाइज आपने snapchat account का जो भी पासवर्ड रखा था सिंपली यहाँ पर आपको उस पासवर्ड को डालना है और गाइज आपको लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो फटाफट मैं अपना यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पर फिल कर लेता हूँ। सो गाइज मैंने यहाँ पर यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डाल दिया। लेकिन गाइज अगर आपको पासवर्ड पता नहीं, अगर आप पासवर्ड भूल गए हो, यूज़र आईडी आपको पता है लेकिन पासवर्ड नहीं पता, तो यहाँ पर फॉरगॉट your password पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हो। आपके जो भी आपने मोबाइल नंबर डाला होगा उस नंबर पर ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद आप अपने नए पासवर्ड बना सकते हो, पासवर्ड को रीसेट कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको पासवर्ड पता है तो यहाँ पर आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड डालने के बाद जैसे ही आप लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका snapchat Id login हो जाएगा। सो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा snapchat आईडी यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। तो गाइज़ कुछ इस तरीके से आपकी भी आईडी लॉगिन हो जाएगी। यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल शो हो जाएगी। सो इस तरीके से बड़ी आसानी से आप अपने snapchat account को लॉगिन कर सकते हो। और गाइज़ अगर आप पहली बार snapchat ओपन कर रहे हो तो गाइज़ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मिल जाएगा, उसे देख करके snapchat पर आप अपनी आईडी क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा।